kark rashi 2023 March का महीना किस प्रकार व्यतीत होगा, तो आइए जानते हैं कर्क राशि वालों के लिए महीना किस प्रकार व्यतीत होता नजर आता है। तो जितने भी कर्क राशि के जातक मेरे साथ मौजूद हैं, प्रेडिक्शन उनके लिए है। उससे पूर्व भी मैं बता देना चाहती हूँ, मेरे पुराने दर्शक तो ये जानते ही हैं, नए दर्शकों को भी बता देना चाहती हूँ कि हम जितने भी राशिफल लेते हैं वो सब के सब मून साइंस के हिसाब से, चंद्र राशि के हिसाब से लेते हैं। That is आपके हॉरोस्कोप के हिसाब से जो आपकी राशि निकल कर आती है उसके हिसाब से प्रेडिक्शन है। इसको सन साइन से कंफ्यूज मत कीजिएगा। तो आइए जानते हैं कर्क राशि वालों के लिए महीना किस प्रकार व्यतीत होता है। तो कर्क राशि वालों के लिए एक विचित्र योग नजर आता है, अखंड धन संपत्ति योग। इसका मतलब ये नहीं होता कि एक ही महीने के अंदर आप अब सबके सब राजा हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता। लेकिन कर्क राशि के कई जातकों के जीवन में ये हो सकता है कि कोई प्रॉपर्टी पुरानी बेच दें या कोई लोन उठा ले नई प्रॉपर्टी खरीदने के लिए। तो प्रॉपर्टी का आना भी एक अखंड धन योग ही होता है। प्रॉपर्टी आसानी से तो बनती नहीं है, है ना। तो घर बनने का, ऑफिस बनने का, प्रॉपर्टी बनने का योग है। लोन पास कराना हो तो इस महीने आप कराएंगे तो वो क्लियर हो जाएगा। बड़ा अच्छा सा योग बना हुआ है और आपकी सैलरी इंक्रीमेंट भी नजर आती है अगर आप जॉब करते हैं तो। अगर बिजनेस करते हैं तो बहुत अच्छी डील है जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा धन संपत्ति मिल जाएगी। तो काफ़ी धन वृद्धि योग बना हुआ है, काफ़ी पॉजिटिव है, घर का योग बना हुआ है and everything is very very fruitful. तो ये महीना ओवरऑल आपका बहुत अच्छा है। धन को बचाना कैसे है, धन को खर्च कैसे करना है, वो सारी मैनेजमेंट ही चलती रहेगी बस इस महीने। पूरे महीने पैसे का उपयोग किस प्रकार मुझे करना है इसी में चलेगा। हो सकता है अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट्स कहीं से आ जाए और एकदम से बहुत सारा पैसा इकट्ठा हो जाए। तो पूरा महीना आपका पैसों के मैनेजमेंट में ही निकलने वाला है। तो ये अच्छी बात है, आपको पहले से बहुत बहुत मुबारक हो। स्मरण रखिए, जब भी अच्छा धन संचय हो तो मैं हमेशा बोलती हूँ प्रॉफिट का 10% दान पुण्य में अवश्य लगाएं, धर्म कर्म में अवश्य लगाएं। इससे आप अपनी संचित धनराशि को शुद्ध करते हैं। ठीक है, अब हम आ जाते हैं कपल्स की तरफ। तो मैरिड और अनमैरिड कपल्स का हम देखते हैं, सब अपने करियर में व्यस्त हैं। आप प्रेम अच्छी बातें अपनी जगह सब बढ़िया है, लेकिन कभी-कभी होता है कुछ टाइम ऐसा भी निकल जाता है जब हम पूर्ण रूप से अपने काम में फोकस हो जाते हैं। महीना वैसा है, किंतु फिर भी मैं आपसे कहना चाहूंगी कि थोड़ा सा रिश्तों में प्रेम से वार्तालाप करना आवश्यक है। पैसे अपनी जगह है और वार्तालाप अपनी जगह है। वार्तालाप को कभी भी आप पैसे से और पैसे को वार्तालाप से कभी भी एक्सचेंज नहीं कर सकते, दोनों की अपनी महत्ता है। तो कम्युनिकेशन करके अपनों से थोड़ा हालचाल पूछ लिया करना और फिर अपना दोबारा आप काम में फोकस हो सकते हैं। ठीक है, अब हम आ जाते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स का भी हम देखते हैं कि फोकस ये है कि फटाफट हमारा पढ़ाई कंप्लीट हो हमारी और फिर हम फटाफट से पैसे कमाना शुरू करें। वो आप थोड़ी सी ज़्यादा आगे चले गए। पहले आपको पढ़ाई पे ही फोकस करना है। आप जानते हैं कि एग्जाम के टाइम्स आ रहे हैं, उसके लिए आपको पूर्ण रूप से फोकस पढ़ाई पे करना है। पढ़ाई के रिजल्ट्स अच्छे होंगे, स्ट्रीम अच्छी मिलेगी या आप अच्छे कॉलेज में जाके कुछ अच्छा करेंगे तो फिर आपका भविष्य भी 100% उज्जवल होगा। तो पूर्ण रूप से एकाग्रता इस पर बनाए रखिए अपनी पढ़ाई में।
हनुमान जी को आराध्य माने, उनकी चालीसा पढ़ लीजिए, रामायण उनके सामने पढ़िए रोज दो दो पेज, और फिर अपनी पढ़ाई भी करिए, लौकिक पढ़ाई भी करिए, तो देखिए कैसे प्रबलता से आपकी एकाग्रता वो बिल्कुल ऐसे पुष्ट कर देते हैं और आपके बहुत अच्छे नंबर अवश्य आएंगे। यदि आप परिश्रम करेंगे तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। बाकी एवरीथिंग is very positive कर्क राशि वालों के लिए, ऐसा कुछ खास नहीं है जो मुझे उनको बताना हो। रोगों का भी मुझे कोई स्थान नजर नहीं आता। अगर मैं निचोड़ निकालूं तो ये पूरा महीना काम डेडिकेशन के साथ करने में, focused on how to earn money, how to manage the money, शायद नया घर लेने में या कोई प्रॉपर्टी सेल करने में या प्रॉपर्टी खरीदने में, ऐसे ही निकल जाएगा। तो अच्छा महीना है। प्रभु की आराधना करना ना भूलें। पंद्रह मिनट आप प्रभु आराधना के लिए निकाल ही सकते हैं, वो अवश्य निकालें। और लकी कलर पे आ जाते हैं तो लकी कलर आ रहा है येलो एंड ब्लैक, तो ये दोनों ही रंग आपको कृष्ण जी के श्री विग्रह में मिलेंगे। उनकी लीला कथाएं पढ़ें, रामायण पढ़ सकते हैं, कितने सारे पुराण हैं, कोई भी एक पुराण पढ़ सकते हैं। और स्मरण रहे, जब भी आप उनकी पूजा पद्धति में एंटर करना चाहते हैं, सात्विक हो जाएं, भोजन को सात्विक करें। No non veg, no alcohol, no smoking, no tobacco, no eggs, eggs are also non veg, ठीक है। तो आशा है ये महीना आपका बहुत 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 सुंदर व्यतीत हो, जो भी आपके मनोरथ हैं वो पूर्ण हो, और साथ ही आप दूसरों को भी खुशियां बांटते हुए इस महीने को और ज्यादा उज्जवल बना लें। धन्यवाद।